तोड़ा महां रेश्ट कर लिजिए दोस्तों देखने में जितना आसान लग रहा है नहीं बहाव काफी तेज है सामने गोमुक के दर्सन है यह अब दर्सन करें यही से मागंगा स्टार्ट होती है अभी आप दोस्तों सूरिकुंड के दर्सन कर रहे है यह जो नीचे बना हुआ है इसी को सूरिकुंड बोलते है हम लोग जितने लोग चले थे उसमें से सिर्फ हम दो लोग है यानि मैं और मेरे गाइड भीया जो कि उस पार नदी कुक्रास करके उस पार जाने की हिमद जुटा पाए है गोमुक के दर्सन आपको कराने के लिए दोस्तों यह देखें आप सेब का फल बिल्कुल लगा हुआ अब यह कच्छा है यह देखें आप इस संगम पॉइंट को कैलाज संगम बोला जाता है कैलाज संगम कितना मुश्की लए देखें आप यहां पर ब्रेदिल इसी हो जाता है किसी को किसी को एमस होने लग जाता है मौंटें सिकने सहने लगती है तो उसके लिए आप अपना जो मेडिकल रहता है अपना परस्निर से अमरेका अपना रहता है चीज दोस्तों इस पांडव गुफा में प्रवेश द्वार है यह देखें आप चोटा सा प्रवेश द्वार बना हुआ है इसी को गौरिकुंड बोला जाता है दोस्तों यह जो आप देख पा रहे हैं नमस्कार दोस्तों देव भूमी उत्राखंड के गंगोत्री धाम में आपका स्वागत है दोस्तों अभी मैं आचुका हूँ गंगोत्री धाम यह जो सामने सुंदर पहाडी देख रहे हैं इने सुंदर पहाडियों की गोदी में स्री गंगोत्री धाम इस्थित है दोस्तों और इस वीडियो में संपूर गंगोत्री धाम के दर्सन कराऊंगा दोस्तों इसके अलावा हम गोमुक तक चलेंगे जहां से 30 means 9-2 किलो मेटमिटर की दूरी पर है 19-2 किलो vaisकारेंगे गंगोत्री धाममंदिर के दर्शन कराएं कि इसके अलावं हम कंगोत्री धाममंदिर से लग बाग 20 किलो मेटर ड्रेक करते हुए आगे गुमुःएंट तक पहुचे ग्लैसियर तक पहुचे जहां से मागंगा खायाने की भागी रती नदी का ओर्जिन होता है जन्म होता है दोस्तों बाकि ये सुन्दर पहाडी आप देखें सामने देखें बर्ब से डकी हुई सुन्दर पहाडी के भी दर्सन आप कर पा रहे हैं और इस तरब दोस्तों मागी रती मागंगा का प्रव क्या है और इस वीडियो में संपूर गंगोत्री धाम के दर्शन होगे अभी क्या आयना दोस्तों अभी मैं चलूँन्गा आपको गंगोत्री मंदिर के दर्शन कराओंगा इसके अलामा गंगोत्री मंदिर के आस-पास में कई खुब शूरत दर्शनी इस्थाल जो दोस्तों जैसे की पांडव गुफा इसके अलामा जो है गौरी कुंड है शुर्य कुंड है और साथ ही साथ दोस्तों केदार गंगा और भागी रती नदी का संगम पॉइंट है और भी बहुत सारे दर्सनी इस्थाल हैं जो की गंगोत्री धाम मंदिर के आसपास में ही हैं तो सबसे पहले मैं गंगोत्री धाम मंदिर और उसके चारों तरब जितने भी खुपसूरत दर्सनी इस्थाल उनके दर्सन कराऊंगा इसके बाद जो हम आगे गोमुक की तरफ ट्रेक करेंगे तो यानि आपको संपूर दर्सन होने वाले हैं गंगोत्री धाम और गोमुक क इस वीडियो में तो वीडियो इसकिप मत करिएगा वीडियो अंत तक देखेगा वीडियो लंबी हो सकती है दोस्तों क्योंकि संपूर दर्सन कराऊंगा गंगोत्री धाम के और इधर भी देखें आप सुन्दर सुन्दर आपको बर्प से ड़की पहाडियों के द्रिश से देखने को मिल रहे हैं तो चलिए आप यहां से हम आगे चलते हैं और आपको दर्शन कराते हैं करो आप देखने कर दो अकार ऩंटर आपको अिय कर दो खफिए आपको अंटर अट हैं तो को आ दो जो शाहत अपको घ्ट है हम जो है दोस्तों गंगोतिरी धाम में प्रवेश कर चुके हैं और जो सबसे पहला दर्शन में कराऊंगा आपको वो है दोस्तों गवरी कुंड के सुरी कुंड के और पांडव गुफा के और इसके लिए हमको जो है दोस्तों भागी रती नदी को क्रास करके दूसरी तरफ चलना पड़ेगा आगे से पुल बना हुआ है तो पुल को क्रास करके हम जो है नदी के उस पार चलेंगे आपको दिखा पाऊंगे हैं यहां से तो हम जो है उस तरफ चलेंगे बीच में साथ ही साथ पांडो गुफा के दर्सन कराएंगी दोस्तों और आगे से जो है पुल बना हुआ है तो चलिए चलते हैं आपको दर्सन कराते हैं इसी पुल को दोस्तों क्रास करके उधर चलेंगे और जो सबसे पहला दर्सन होता है दोस्तों वो गौरी कुंड का दर्सन होता है इस अस्थान पे गौरी माता के चरन चिन भी हैं दोस्तों और उसी अस्थान पे माता गौरी ने तपस्या करी है यहां तो यह जो आप अस्थान देख रहे हैं यह गवरिकुंड नामक इस्थान है दोस्तोओं यह देखें आप सुंधर-सुंधर पावडियों के तलायटी में यह अस्थान है दोस्तों यह देखें आप और अभी मैं आपको मा गंगा के मा भागी रथी के दर्सन कराता हूँ तो यह जो आप दर्सन कर रहे नीचे यह मा गंगा है मा भागी रथी है दोस्तों और बिल्कुल मा गंगा मा भागीरती की किनारे पर गौरी कुंड नामक पवित्र और पौराडिक इस्थान इस्थी थे दोस्तों तो सबसे पहले हम आपको इस पवित्र और पौराडिक गौरी कुंड के दर्सन कराएंगे यह देखें आप कितना सुन्दर रमड़ी यह स्थान है दोस्तों यह देखें आप और इस तरफ जो है न दोस्तों वो है सुर्य कुंड इस तरफ यहां से लगबग मैं समझता हूँ 100-500 मिटर की दूरी पर सुर्य कुंड नामकी स्थान है उसके भी हम दर्शन कराएंगे वहा आगे परवत की तलाटी से होते हूँ लगबग 1,5 किलो मिटर आगे चलेंगे तो वहाँ हम आपको पंडव गूफा के दर्शन कराएंगे ज्यानि गवरि कुंड के बदेखें हम पंडव गूफा के दर्शन कराने के बाद वहां से जब हम वापस आएंगे तब जो हम आपक की माँभागी रथी के बड़ ही दिब्वय दर्शन कर पा रहे है दोस्तों इस प्रकार खोप्षूरत मार्ग बनाया हुआ है माँगगा ने चट्टानों को काट करके चट्टानी परवतों को काटकरके यह अपने आप में बड़ा ही दुरलब और बड़ा ही दिब्वय कि जो मार्ग आप देख रहें दोस्तों यह सुर्य कुंड और केदार गंगा माभागी रथी के संगम पॉइंट की तरफ चला जाता है लेकिन अभी क्या है हम आपको गौरी कुंड के दर्शन कराएंगे और पंडव गुफा के दर्शन कराएंगे जो कि इस तरफ है दोस्तों तो चलें जी सबसे पहले आपको गौरी कुंड के दर्शन कराएंगे दोस्तों इस गौरी कुंड नामक इस्थान पर अगर आप देख पाएं तो देख सारी कुटिया बनी हुई है और यह कुटिया दोस्तों बिलकुल एक प्राकृतिक तोर पर बनी हुई जिसे गुफा टाइप बनी हुई है चट्टानी सिलाओं के सपोर्ट से और यह देखें यह जो आप देख पा रहे हैं गौरी कुंड क खाने पिने की विवस्ता है जैसा कि आप सामने देख पा रहे हैं यह देखें कितना सुन्दर द्रिश से आपको इस वक्त मैं दिखा पा रहा हूं गंगोत्री दाम के गौरी कुंड से और यहां पर देखें तो यह है दोस्तों सेब का ब्रिक्ष इस पर मैं आपको दिखा पाउं तो एक सेब का फल लगा भी है अभी क्या है कि इस सीजन में सारे सेब के फल तोड़ दिये जाते हैं यह देखें आप सेब का फल बिल्कुल लगा हुआ अब यह कच्छा है यह देखें हाँ अभी दोस्तों हम आपको माता गौरी के चरंचिन के दर्सन यहां कराते हैं इस अस्थान पे और मा गंगा के मा भागी रथी के गर्जना की आवाज भी आप सुन पा रहे होंगे यह जो अस्थान है दोस्तों यह जो आप देख पा रहे हैं इसी को गौरी कुंड बोला जाता है दोस्तों यह जो आप देख पा रहे हैं यह जो द्रिश्य आप मा गंगा के मा भागी रथी के देख रहे हैं इसी द्रिश्य को इसी पॉइंट को गौरी कुंड बोला जाता ह यह देखें परवटों परवटों को। मागंगा माभागि रती ने काट करके कितना सुंदर सुरूफ दिया हुआ है। इस इन सिलाऊफों में आपको देवीदेटाओं के छवी के भी-दर्षन होते हैं। अगर आप गौर से देखें। यह दर्शन करें आप और आपको इधर भी दर्शन कराता हूं मैं यह देखें मागंगा के माभागिरती के गौरी कुंड पर दुरलब और दिपे दर्शन करा पा रहा हूं दोस्तों यह दर्शन करें आप और बिल्कुल मेरे बैक साइड में ही गौरी माता के चर्णों के निस यह जो आप दर्शन कर रहे हैं दोस्तों एक चरनी है उनका दूसरा चरनी है तो बताते हैं कि सस्थान पर मातागौरी ने खड़े ओकर के तपस्या करी थी दोस्तों यह आप दर्शन करें यह देखें सिला है दोस्तों चट्टानी सिला है यह परवत की चट्टानी सिला है और इस सिला पर मातागोरी की दोनों चरड़ की निसान अंगी थे दोस्तों तो दिपदरसन आप करा पा रहा हूं आपको मैं और बिल्कुल बैक साइड में जो दरसन होते हैं वो गआपको कुन्ड के होते हैं और यह सुन्दर गौरी कुंड नामे की स्थान है दोस्तों और अब जो है हम चलेंगे पंडो गुफा की तरफ दोस्तों जी हां तो यहां बगल से ही मार्ग बना हुआ है सिडियां बनी हुई है तो सिडियों को चड़ते हुए इसके बाद हम राइट साइड चलेंगे लगब जी हां आदा गंटे के लगबक का रास्ता है दोस्तों इसके बाद हम आपको दर्सन कराएंगे पंडो गुफा के और वहीं पे चल करके उस गुफा से जुड़े हुए पाउराली की तिहास को भी बताएंगे यह सिला दोस्तों अपने आप में बड़ी ही दिब्भे दर्सन करें आप यहां पे मातागोरी के दर्सन है यह देखें मातागोरी जो है तपस्या कर रही है बगवान बोले नात की भी दर्सन है और बगवान बोले नात की जटाओं से मा गंगा प्रवाइत हो रही है यह अपने आप में संपूर गंगोत्री धाम के पौराडिक दर्सन इस सिला पर हो रहे हैं दोस्तों दोस्तों इसी मार्ग से होते हुए लगबग जंगल में हमें 1.5 km चलना पड़ेगा इस तरह से इसमार बनाऊओ आप देख पा रहे हैं नजारे तो अधबूत हैं खुपसूरत हैं दोस्तों इन खुपसूरती को बया करने के लिए मिरे पास सब्दहन है नहीं दोस्तों कि देखें आप क्या दोस्तों गंगोत्री धाम के खुशुरत पाड़ियों के और यह देखें आप यहां पर देखें तो पेड़ें की पत्तियां इतनी सुन्दर सुन्दर रंग भी रंगी है कि एकदम अपनी तरफ आकर्सित कर रही हैं दोस्तों यह देखें आप दोस्तों हम जो है गौरी कुंड के दर्सन करा चुके हैं आगे पांड़ो गुफा की दर्सन कराएंगी काफी बड़ी सी गुफा है पौराडिक गुफा है दोस्तों इसका नाम है पांड़ो गुफा और इसके बाद जो है हम वापस से लेंगे गौरी कुंड की तरफ गवर्य कुंड से लगबग देड़ सो से 200 मिटर आगे सूर्य कुंड है उस अस्थान के दर्शन कराने के बाद आगे हम आपको केदार गंगा और माभागी रथी के संगम पॉइंट की दर्शन कराएंगे इसके बाद हम जो है आपको गंगोत्री धाम मंदिर के सकनंदा के बड़े ही दिव्या और दुरलब दर्शन होते हैं वो भी कराएंगे दोस्तों क्याने कि अभी हम गंगोत्री धाम में गंगोत्री मंदिर के आसपास जो दर्शनी स्थाल है उनके दर्शन करा दें इसके बाद हम गोमुक चलेंगे जहां से मागंगा का उद्गम होता है जी हां यहां से वो अस्थान 19 किलोमेटर की पैदल ट्रेकिंग से जुड़ा हुआ है पैदल ट्रेकिंग है दोस्तों 19 किलोमेटर की तो संपूर गंगोत्री धाम और साथ ही साथ हम जो है गोमुक के भी दर्शन कराएंगे आपको हम जो है दोस्तों पांडव गुफा पहुँच चुके हैं यहां से मात्र पचाशन के तो 20 मिटर की दूरी पर और रह गया है और कुछ इस प्रकार का भी दिखता है जब आप पांडव गुफा पहुच जाते हैं तो यहां पर फॉरेस्ट इपार्टमेंट के कुछ छोटी छोटे कमरे भी बने हुए देखें आप और इसी के बगल में ही पांडव गुफा है दोस्तों लेकिन उससे पहले मैं आपको यहां के सुन्दर प्राकृतिक द्रिश से दिखाता हूँ और यहां पर दोस्तों एक और नदी की जलदारा देखने को मिलती है अभी तक तो जो जलदारा आप हमारे राइट हैंड साइड में देख रहे थे यानि कि इस तरफ यह मागंगा माभागी रही है लेकिन इस लोकेशन पर इस साइड से भी एक नदी आ रही है दोस्तों इस साइड से चल करके आपको दिखाता हूँ मैं बाकी इस तरफ हम चलेंगे तो पांडव गुफा है यहां से पचास मिटर आगे लेकिन उससे पहले हम यहां पर आपको कुछ सुन्दर प्राकृतिक द्रिश से दिखा देते ह यह दिरिश से दोस्तों यह देखें आप दोस्तों यह जो है ना यह कोई दूसरी नदी है या फिर हो सकता है यह भी कि जो माभागी रथी है माभागी रथी इस साइड से प्रवाइत हो रही थी हो सकता है अंदर से गुफा टाइप कोई मार्ग होगा जिसकी वज़े से गंगा का मा भागी रथी का जो धारा है न वो दो भाग में यहां आ करके विवाजित हो जाती है बढ़ जाती है एक जो जल्दारा आप यह देख पा रहे हैं यह जो आप देख रहे हैं दूसरी जल्दारा उस तरफ है दोस्तों और इसी अस्थान पर इन दोनों जल्दाराओ का फिर से संगा मौझाता इस अस्तान पर ये भी जलदारा दोस्तों जोई कि मा गंगा का मा भागी रथी का ही है और उधर सामने से देखें सामने पाड़ी से देखें तो एक जरना गिरता हुआ आ रहा है काफी बड़े साइच का जरना है ये देखें आप देखें कितना सुन अंडव गुफा के दर्सन कराएंगे यहां से मार्ग बना हुआ है ये देखें आप और ये देखें सेलफी पॉइंट बना हुआ है बट आप यहां ना आने की कोशिस करें क्योंकि यहां रेलीं और बनी नहीं है पैर और फिसला ना तो इतनी गहरी खाई में जाके यह देखें कितनी गहरी खाई है यह देखें और जल का कितना तेज बहाव है यह देखें आप यह देख रहे हैं दोस्तों यह काफी रिस्की पॉइंट है आप यहां ना आए मैं आपको दिखा दे रहा हूं दर्सन करा दे रहा हूं यह देखें कितनी जोर सोर से यहां माग रही है यह देखें आप कितना अदबुत और अलोगिक दर्षन पारा रहा हूँ इस वक्त मैं आपको पंडव गुफा से यह देखें आप डूस्तों यह सै ز्जा माहणिन तो घर देखरी यानि मा गंगा इस तरफ है मा गंगांगा आगे जा करके ले माहण कोppe से करा दोस्तों आगे की तरह कि आगे जलते हैं आपको हम पंडव गुफा के दर्शन कराती हैं दोस्तों यह तो वीडियो काफी लंबी हो जाएगी अभी तो हमें सुर्यकुंड और इसके अलामा कि जो है केदार गंगा भागी रथी का संगम पॉइंट भी दिखाना है और गंगोत्री धाम मंदिर के भी दर्शन कराना है और इसके बाद यहां से 19 किलो मिटर पैदल ट्रेक करते हुए गोमुक यानि मागंगा के उदगम अस्थल तक भी चलना है तो अभी तो बहुत कुछ कवर करना है संपूर गंगोत्री धाम और गोमुक ग्लैसियर के दर्शन क पांडव गुफा जो की गंगोत्री धाम में बहुत प्रसीद है दोस्तों इसका पौराड़ी की तियास भी है वह हम आगे चल करके आपको बताएंगे यहां से रास्ता नीचे की तरफ गया हुआ है तो चलिए चलते हैं आपको संपूर दर्शन कराते हैं यहां से दोस्तों इस पांडव गुफा में प्रवेश द्वार है यह देखें आप चोटा सा प्रवेश द्वार बना हुआ है और इस गुफा की एक और पहचान बता दूं कि इस गुफा के उपर लाल रंग की जंडी भी लगी हुई यह दोस्तों यह आप देख पा रहे हैं अब चलिए हम आ करके दर्सन होते हैं इस पौराडिक और पवित्र पांडव गुफा के और इसके अंदर संत हैं बाबा जी लोग हैं जो की भोजन प्रसादी बना रहे हैं इसमें संत और मात्मा लोग रहते हैं भजन करते हैं तपस्या करते हैं दोस्तों यह दर्सन करें आप चलिए अंदर दिब्बे और दुरलब दर्शन है दोस्तों, यहां पे बाबा जी लोग, संत लोग रहते हैं, भजन करते हैं, तपस्या करते हैं, साधना करते हैं, कंगोत्री धाम के इस दिब्बे एवं पाउराणिक पंडव गुफा में, एक मार्ग इधर से भी है दोस्तों, यह देखें और इसके अंदर काफी बड़ा इस्पेस है दोस्तों आराम से आप खड़े रह सकते हैं इसके अंदर यह देखें आप काफी बड़ा इस्पेस है इस पांडव गुफा के अंदर यह आप दिब्बे दर्शन करें बाबा जी लोग बिलकुल एक जो प्राचिन तरीका होता है लकड़ी की चुले पर भोजन प्रसादी बना करना है और कुछ इसी प्रकार के दर्शन है यहाँ पर दोस्तो इस गुफा को पांडव गुफा क्यों बोलते है तो इसका थोड़ा सा जो पराड़ी की थ्यास हो बता देता हूँ आपको कि पांडव जो है इस अस्थान पर आये हुए थे इस गुफा में उन्होंने विश्राम किया था इस अस्थान पर दोस्तो इसलिए इसे पा इस अस्थान पर गंगोत्री के इस गुफा में उन्हों ने विस्त्राम किया था। इस अस्थान के नाम पांडव गुफा है ! दोस्तों पांडव गुफा के पास में जहरना गिरता यह देखें आप ! और इस झहरने के जल से यहां जो संत मात्मा लोग रहते हैं अपना जीवन यापन करते हैं इसी जल को पीते हैं इसी जल से बोजन प्रसादी बनाते हैं ये देखें आप और आगे जा करके ये जहरना मावागिरती में मिल जाता है नीचे की तरब मावागिरती नदी है मागंगा है और कितना दुरलब नजारा यहां से आपको देखने को मिलना है यह देखें आप बहुत ही सुन्दर ग्रिस्ट के दर्सन हो पा रहे हैं प्रकृति का अध्बुत तंग में देखने को मिलता है पंड़ गुफा में दोस्तों एक गुफा थी जिसके मैंने दर्सन करा दिये हैं और यहां पर जहर न था तो जहां जहर न देखता हूँ थे जैसा कि यहां पर देख पा हरें अब जोस्तों देर न करते हुए चलिए जलते हैं सुर्रेकुंड फिर से पहुचना होगा गोरीकुंड वापस गोरीकुंड वापस राघक सुरख़ कुंड के दर की तरफ मागंगा के उद्गमिस्थाल की तरफ दोस्तों अभी आप दोस्तों सूर्य कुंड के दर्सन कर रहे हैं यह जो नीचे बना हुआ है इसी को सूर्य कुंड बोलते हैं यह देखें आप और यह मागंगा माभागी रथी कुछ इसी प्रकार से प्रवाइद होते हुए इस अस्थान पर गिरती हैं दोस्तों यह जो आप देख पा रहे हैं इसे सूर्य कुंड बोला जाता है क्यों सूर्य कुंड बोला जाता है तो मैं आपको बता दूं कि जो सूर्य देवता की सबसे पहली की रहे हैं दोस्तों ना वह इसी अस्थान पर पढ़ती है और इस अस हाथ में ही जल जो है अर्ग किया जाता है चड़ाया जाता है उसी प्रकार यहां परमागंगा माभागी रधी सुर्य देवता को अर्ग चड़ाती हैं दोस्तों और अर्ग चड़ाते हुए यहां से वह आगे बढ़ती है इसलिए इस अस्थान का नाम सुरिकुंड पड़ा दिव्य और दुरलब दर्शन है सुरिकुंड के और मैं प्रयास करूँगा आपको वहां तक लेकर के चलूँ वह जो आप देख रहे हैं क्योंकि वहां से सामने से मार्ग बना हुआ है तो हम आपको वहां पर लेकर के चलेंगे और वहां से मैं आपको माभागी रथी के गंगोत्री धाम के सबसे सुन्दर और सबसे कवित्र शृूऑण के दर्शन कराने वाला हूँ दोस्तों जी हाँ अभी आप शुरीकुंड के दर्शन कर रहे हैं मा गंगा के बड़े दिब्य शृूवक्त कर रहे रूप को सुर्यकुंड के नाम से जाना जाता है मित्रों अगर आप देख पाएं दोस्तों तो यहां की जो चट्टानी सिला है ना कितने सुंदर आकार की बनी हुई हैं मागंगा की जलधारा ने इन सिलाओं को काट करके कितना सुंदर रूप प्रदान किया यह देखें आप यह देखें आप और बहुती अदबूत दर्शन आप कर पा रहें मागंगा के इस वक्त सुर्यकुंड पे मागंगा का जो जल का रंग है दोस्तों बिलकुल नीले रंग का पवित्र और बहुती आकरसक जल दिख रहा है इस वक्त यह दर्शन कर पा रहें आप अदबुद दर्सन में करा रहा हूं दोस्तों आपको श्री गंगोत्री धाम में मागंगा के माभागी रथी के जोस्तों थोड़ा था मैं नीचे आया हूं यहां से और भी ज्यादा कुलोजी भी आप देख पा रहे हैं सुरे कुंड का यहां पर मागंगा की जो आप गर्जना है शोर है वो आप सुन पा रहे होंगे अच्छी तरह से अभी मैं आपको उदर भी ले करके चलूँगा वहां से दर्सन कराऊंगा इस सुरे कुंड के मागंगा के माभागी रथी की दोस्तों यह देखें यहां की जो चट्टानी सिला ł आ है न कितनी खुबशूरत लग रही दोस्तों यह देखें आप देख रहे हैं मित्रों अब जो है दोस्तों चलिए चलते हैं उधर से उस पॉइंट पर वहाँ से आपको दर्सन कराते हैं इसके बाद दोस्तों हम आगे चलेंगे यहाँ से आगे जो है दर्सन आपको कराऊंगा केतार गंगा और बागीरती के संगम पॉइंट के और फिर उसके आगे जो है गंगोत्री मंदिर के दर्शन कराऊंगा आपको मैं इसके बाद आगे कि हम ट्रेकिंग गोमुक की तरफ यानि कि मागंगा के उद्गा मिस्थल की तरफ प्रारंब करेंगी मित्रों अभी दोस्तों हम आच चुके हैं उस पॉइंट पर जहां पर केदार गंगा और मागिरती का संगम होता है इसे कैला संगम के नाम से जाना जाता है दोस्तों यह दर्शन आप करें उस तरफ से जो है मागिरती मागंगा आ रही है और इस तरफ से केदार गंगा यह आप दर्शन करें यह केदार गंगा नदी है और उदर से भागिरती नदी यानि मागंगा आ रही है इस सथान पर दोनों नदियों का संगम हो रहा है दोस्तों इस संगम पॉइंट को कहलास संगम बोला जाता है कहलास संगम यह आप दर्शन करें और वाकिय आगे की धारा मागंगा यानी माभागीरती की नाम से जानी जाती है यह गुट कि आगे की तरफ दोस्तों सूर्य कुंड था जिसके मैं आपको दशन करा दिये हैं वहां तक जाना प्रिल नहीं है दोस्तों कि आगे से में ने रस्तराइ से अगल appeal ने तो दोस्तों चेह सवी देखने को मिलता उस कि फिर भी एमेजिंग वैर ने दोस्तों मा गंगा कह मा भागी रथी के स्री गंगोत्री धाम से बहुत ही अद्बुत दर्शन है तो संगम पॉंड के भी दर्शन करा दिया यानि अभी तक मैंने क्या के दर्शन करा दिया आपको मैं बता दू वीडियो में हमने जो पांडव कुफा के दर्शन करा हैं गोरी कुंड के दर्शन करा तरहा दिए हैं और अभी जो आप दर्सन कर रहे हैं यह कैलाज संगम है जहां पर केदार गंगा और माघी रथी के दर्सन होते हैं कि यहां पर आने को दर्सन है दोस्तों स्री गंगोत्री धाम में जो कि मैं आपको करा रहा हूं अब जो है दोस्तों हम आपको गंगोत्री मंदिर के दर्सन कराएंगे यह पुल जो आप देख रहे हैं इसको क्रास करके उधर चलेंगे और इस तरब जो है गंगोत्री मंदिर है तो गंगोत्री मंदिर के दर्सन कराएंगे इसके बाद आगे की ट्रेकिंग हम गोमुक की तर कर पा रहे हैं दोस्तों और उसके बाइट में घंगोत्रीमंदिर का मुख्य घाट है । जहां पर कुस्तता धालू है कुछ यात्री हैं इस नानोगारा कर रहे हैं जल भर रहे हैं हैं 평Sho तो यहां पे मागंगा का सबसे सवच शरूप, सबसे सुन्दर सुरूप के दर्सन होते हैं, गंगोत्री धाम में, और आप कर भी रहे हैं इस सुन्दर दर्सन को, कितना पवित्र जल है मागंगा का, स्री धाम गंगोत्री में, और सामने देखें, तो बरब की पहाडे, बरब है दोस्तों हम जो है दोस्तों दूसरी तरह पाचुके हैं यह आप दर्शन करें मा गंगा के मा भागी रथी के अभी हम उस पार थे दोस्तों दर से हम वीडियो सूट कर रहे थे तेकिन अभी दर आ चुके हैं यह आप दर्शन करें मा गंगा के मा भागी रथी के और इस तरह है दोस्तों गंगोत्री मंदिर श्री गंगोत्री धाम मंदिर यहां से हम प्रवेश करेंगे इसके बाद आपको उपर चल करके श्री गंगोत्री धाम मंदिर के दर्शन कराएंगे और उससे पहले हम खरती पर आवतरित हुई हैं जी हां और गंगोत्री धाम से जुड़ा हुआ जो पौराडी की इतिहास से पौराडी कथा वह भी हम आपको बताएंगे दोस्तों इस वीडियो में तो वीडियो में अभी आप अंद तक बने रहिएगा अभी तो आपको जो मुख दरसन है मुख है स्वर्ग के जन्नत के दरसन है न दोस्तों वो तो अभी कराने बाकी है अभी तो हम आपको जो है गोमुख ले करके चलेंगे जो कि यहां से 19 किलो मेटर की दूरी पर है ट्रेक करते हुए पैदल मार्ग से होते हुए गोमुख जहां से मागंगा का उद्गम होता है औरज जो आप दरसन कर रहे हैं लेकिन मैं आपसे एडवाइस करूंगा कि आप बीच में जाकर के नहाने का कोशिस न करें क्योंकि देखने में बिल्कुल ऐसा लग रहा होगा कि अंदर जाके नहा सकते हैं जलधारा कम है जलस्तर कम है लेकिन काफी तेज बहाव है दोस्तों यहा जो यात्री यहां सरधालू है स्री गंगोत्री धाम में माँखागी रती के माँगा यहां से जल भरके घर भी ले जा रहे हैं यहー दर्शन करें दोस्तों मा गंगा से मा भागी रथी से या फिर कह सकते हैं स्री धाम गंगोत्री से जुड़ा हुआ जो पौराडी की तिहास है वो मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों ये जो गंगोत्री धाम है हिमालय की गोद में बसा है ये तिर्थिस्थल और इसी अस्थान पर मा गंगा ने धर्ती को कृतार्थ किया था या फिर यू कहले इसी अस्थान पर मा गंगा धर्ती पर प्रकट हुई धर्ती पर आउतरित हुई पुराणों के आदार पर स्वर्ग की बेटी गंगा देवी ने नदी रूप लेकर राजा भागीरत के पुर्वजों को पाप मुक्त किया था दोस्तों जो राजा भागीरत थे जिनें हम महान रिसिमुनी भी कह सकते हैं इसी अस्थान पर उन्होंने कई वर्षों तक कड़ी तपस्या करी थी तब जा करके उनकी कड़ी तपस्या से प्रसंद नो करके मा गंगा इसी अस्थान पर आवतरित हुई थी दोस्तों जिनके आप दर्शन कर पा रहे हैं मा भागी रथी के मा गंगा के और इसी अस्थान पर महान तपस्वी महान रिसी मुनी रजा भागी रजी की तपो भूमी भी है तपस्थली भी है उसके भी मैं दर्शन कराऊंगा दोस्तों एक जो आप से मैं रिक्वेस्ट सभी वीडियो म करता हूं वो यह दोस्तों कि जब आप यहां इसनान करने आते हैं तो यह जो अपने वस्त्र हैं यहीं छोड़ करके चले जाते हैं मागंगा को मा भागिरती को गंदा करके चले जाते हैं तो आप सभी भक्तों से आप सभी सरदालों से हाथ जोड़ करके विंती हैं कि इन तिर मागंगा में आप गंदगी करने आते हैं यह इससे बड़ा दुख और क्या हो सकता है आप यहां पे पाप करने आते हैं आप यहां पुन्य कमाने नहीं आते हैं अगर आप ऐसा काम करते हैं तो तो आप से जोड़कर विंती एक बार फिर से गंदगी न करें मागंगा में और यहां पर आके गंदगी कर रहे हैं गंगोत्री धाम में यह तो दोस्तों किसी भी मायने में जो है सुकार नहीं है प्लीज गंदगी न करें नहीं देखें इस नान करते में फेक कर के चले जातें ऐसा नहीं आपसे हाथ जुड़कर बिंती है दोस्तों जब मा गंगा धर्ती पर आउतरित हुई धर्ती पर पकट हुई राजा भागीरत के कड़ी तपस्या के फलसरूप तो मा गंगा का वेग बहुत जादे था दोस्तों जी हाँ पुराडो के अनुसार भगवान सिव ने गंगा देवी का वेग कम करने के लिए उन्हें अपनी जटाओं में धाड़ किया था भागीरती के नाय तट पर गंगा देवी को समर्पित गंगोत्री मंदीर है जो की अठारावी सताब्दी में निर्मी था जिसके मैं वीडियो में आपको आगे दर्सन भी कराऊंगा साथ ही साथ दोस्तों ये जो गंगोत्री धाम तिर्थिस्थल है ये समुद्र तल से 3140-3140 मीटर की उचाई परिस्थित है तो ये कुछ पौराडिक इतियास था पौराडिक कता थी मागंगा माभागीरती और साथ ही साथ गंगोत्री धाम से जुड़ी हुई जो कि मैंने आ माभागी रती और मागंगा के दर्शन करते हुए आपने मागंगा के माभागी रती के गंगोत्री धाम के पवरारी की त्यास को जाना दोस्तों अब हम आपको गंगोत्री मंदिर के पास लेकर के चलते हैं और आपको दर्शन कराते हैं इस तरफ मंदिर है दोस्तों वो जो आ अस्थान के दर्सन कराते हैं जहां पे राजा भागीरत ने कड़ी तपस्या करी थी उनकी तपो भूमी के उनकी तपस्थली के दर्सन कराती हैं यह जो आप सामने अस्थान देख रहे हैं यह यह दोस्तों महान तपस्वी राजा भागीरत जी की तपस्थली यह आप दर्सन क कर पा रहे हैं प्राचीन भागिरजी की तपस्थली तो यह वो और दोस्तां इसी अस्तान पर महांत अर्प रआजा भागारत जीने जिने कठीन पराओ आज इन तपस्थली जिसके आप दर्शन कर पा रहे हैं हम जो है दोस्तों गंगोत्री मंदिर प्रांगण में आ चुके हैं यह आप दर्शन करें स्री गंगोत्री मंदिर के स्री गंगोत्री धाम में यह दर्शन है तो गंगोत्री धाम में जो मुख्य मा गंगा का मंदिर है जिसे स्री गंगोत्री मंदिर के नाम से जाना जाता है व पर भगवान भोले नात के वी दिब्बे दर्सन हैं बगल में ही भगवान भोले नात भी वी राजमान है तो चलें भगवान भोले नात के सबसे पहले आपको दर्सन करा देते हैं दिब्बे दर्सन कर पा रहे हैं आप इस वक्त स्री गंगोत्री धाम में गंगोत्री मंदिर के यह आप दर्सन करें और आपको मा गंगा के विग्र के भी यहीं से दर्सन हो रहे होंगी दोस्तों वज़े गर्ब ग्रीग के अंदर फोटो लेना एलाउड नहीं है तो हम आपको यहीं से दर्शन करा रहे हैं आप दर्शन कर पा रहे हैं इस वक्त श्री गंगोत्री धाम में गंगोत्री मंदिर में मा गंगा के हमने जोए दोस्तों गंगोत्री धाम में गंगोत्री मंदिर, सुरी कुंड, पांडव गुफा और इसके लावा गौरी कुंड के साथ साथ कैलास संगम के दर्शन कराएं यानि श्री गंगोत्री धाम में गंगोत्री मंदिर के आसपास चितने भी दर्शनी इस्थाल थे हूं सभी के दर्शन कराएं और साथ ही साथ हमने जो सबसे महतफूर इस्थान है मागंगा का जो मंदिर है जिसे गंगोत्री मंदिर के नाम से जाना जाता है उसके भी आप दर्शन कर पा रहे हैं अब यहां से हम आगे की आत्रा प्रारंब करते हैं यहां से 19 से 20 किलोमेटर की दूरी पर गोमुक इस्थान है गोमुक ग्लैसियर है जहां से मागंगा का स्टार्ट पॉइंट कहते हैं ओरिजिन पॉइंट कहते हैं मागंगा का उद्गम इस्थल कहते हैं पैदल ट्रेक करके वहां तक पहुचना होगा 19 से 20 किलोमेटर की दूरी है यहां से तो चलिए अब हम आगे की यात्रा गोमुख की तरफ यानि मागंगा के उद्गम इस्थल की तरफ प्रारंब करते हैं तो यहां से हमारी जो यात्रा है वो रोमांच से भरी होने वाली एडवेंचर टोटल एड किनारे से होते हुए हम पूरी ट्रेकिंग करेंगे 19 से 20 किलोमेटर की इस दौरान संपूर मागंगा मावागी रती के और साथ ही साथ खुबसूरत बर्ब से ढकी हुई पहाडियों के दर्सन होने वाले हैं तो वीडियो में आप अंत्य तक बने रहिएगा तो चलिए अपन कर दिया है और इससे पहले मैंने आपको गंगोत्री धाम में गंगोत्री मंदिर के आसपास के जितने भी अधर्सनी स्थल थे उनको मैंने कवर किया और नेक्स्ट जो है हमने गोमुक की ट्रेकिंग स्टार्ट कर दी है तो हमारे साथ जो है गाइड भी जुड़ चुके हैं जो कि बिल्कुल देख पा रहे हैं चल ले हैं आगे आगे और बता दूँ आपको की गंगोत्री मंदिर से जब आप गोमुक की ट्रेकिंग करते हैं तो इस दौरान जो गाइड है वो मेंडेटरी होता है कमपलसरी होता है गाइड के साथ जाना क्योंकि जो गोमुक की ट्रेकिंग होती है वो काफी टाफ माने जाती है थोड़ी से रिस्की भी माने जाती है इसलिए इस दौरान गाइड की help जरूरी होती है तो गाइड कमपनसरी होता है गाइड की साथ चलना होता है तो हमने जो है ट्रेकिंग स्टार्ट कर दी है और अभी हम जो है गंगोत्री धाम में गंगोत्री मंदिर के पास में ही है यह जो आप देख पा रहे हैं इधर गंगोत्री मंदिर है दोस्तों और नीचे मागंगा के माभागी रथी के बड़े ही सुन्दर दर्शन है दोस्तों और साथ ही साथ खुबशूरत गंगोत्री धाम के पाड़ियों के विद्रिश से हैं यह देखें आप तो यहां से लगबग 19 से 20 किलो मेटर की दूरी प लंपूर गोमुक के दर्शन कराने वाले हैं दोस्तों तो विडियो में आप अंत तक बने रहिएगा अभी दोस्तों हम पहुँच चुके हैं चेक पोस्ट पॉंटि पर लगबग 2 किलो मेटर ट्रेकिंग हम कर चुके हैं गंगोत्री मंदीर से तो किलो मेंटर चलने के बाद यह चेक पोस्ट आता है यह आप देखें तो यहां मेंट पर डाकुमेंट होगरा चेक किया जाता है इसके बाद यहां से आगे की यात्रा शुरू होगी बता दूँ आपको कि जब भी आप गोमु का ट्रेक करते हैं तो गंगोत्तिरी धाम में ही एक परमीशन डाकुमेंट बनवाया जाता है एक दिन पहले तो मैंने कल ही परमीशन डाकुमेंट के लिए अप बढ़ेंगे पाकी बैग और भी चक किया जाता है और वीडियो में आगे हम आपको गाइड जी से भी मिलो आएंगे यह भी ट्रेकिंग से रिलेड़ेट कुछ इंपोर्टेंट जानकारी आपको देने वाले हैं बाकी चलिए हंट्री करते हैं चेक करवाते हैं और फिर यहा कोमेंट लेकर को चेक करवाएंगे वेरिफाय करवाएंगे इसके बाद यहां से हम आगे की तरफ बढ़ेंगे तो इस ट्रेक में कह सकते हैं कि इस छेतर में जो है कि ज्यादे तर जो वाइल लाइफ पाया जाती हूँ है दोस्तों यहां पे राग गोट भालू भी पाया ज अचे यहां यह चेक पोस्ट पॉइंट है अब यहां से हम आगे चलेंगे गोमुक की तरफ वीडियो में आप लाश्ट तक बन रहेंगे वीडियो में बहुत मजाने वाला दोस्तों एक से बढ़कर की खुबसूरत हिमालाय के विव देखने को मिलेंगे और अंत में मैं जो के लेटेड तो वीडियो में आप अंत तक बने रहेंगे गांगे अब दोस्तों साथ में आप अपने साथ पानी की बोतल जरूर लेकर क्या है इस तरह से नैचरल वाटरफाल्स मिलेंगे पूरे गोमुक ट्रेक में तो आप यहां से बिलकुल सुद्ध धंडा जल भर सकते हैं और पीने के लिए आप इस पानी का पूरे ट्रेक में इस्तिमाल कर सकते हैं दोस्तों वैसे आगे भी ब बहुत ही संदर संदर वीव देखने को मिलने वाले हैं दोस्तों इस पूरे गोमुक ट्रेक में कर दोस्तों है अभी दोस्तों हम लगबग चार किलियो मेटर की ट्रेकिंग पूरी कर चुके हैं और चार किलियो मेटर की ट्रेकिंग पूरी करने के बाद एक बड़े खुबसूरत सी लोकेशन तक हम पहुंचेंगे दोस्तों आगे मैं दिखाऊंगा एक बहुत ही सुन्दर सा वाटरफाल है या फिर हम कह सकते हैं छोटी सी रिवर है जी से क्रॉस करना है एक लकडी का ब्रीज बनाया गया है छोटा सा तो बिलकुल एडवेंचरस चरनी चल रही है कुमुक ट्रेकिंग की एक बार विव चेक करें आप चारो तरफ सुन्दर सुन्दर पहाड है दोस्तों और बीच में जो है कि छोटा सा मैदान टाइप कह सकते हैं और काफी सारे ट्रेकर्स हैं जो कि ट्रेकिंग कर रहे हैं इसमें से जो आगे आप देख पा रहे हैं इनमें से जितने भी हैं सभी फोरें टूरिस्ट हैं दोस् जिनके साथ हम इस ट्रेकिंग को कर रहे हैं, उनसे भी हम पूरी information गोमुख ट्रेकिंग से related जानेंगे, कुछ important जानकारी भी हो देंगे इस वीडियो में, और गोमुख ट्रेक से related भी कुछ important जानकारी हो देंगे, और ये देखें आप ये छोटी सी river crossing कह सकते हैं, या फिर एक छोटा से जहरने की crossing है, ये देखें आप, इधर से जहरना आ रहा है, इस तरफ से, ऐसे अंगिनत, खुबसूरत, सिनिक ब्यूटिफुल वीव, ऐसे खुबसूरत नजारे, और भी बहुत सारे देखने को मिलेंगे दोस्तों, इस पूरे गोमुख ट्रेक में, ये देखें क्या अमेजिंग अल्टिमेट वी वे दोस्तों, छोटा सा लकडी का फुल बनाया गया है, जिसे cross करते हैं और उस पार चलते हैं करते हैं अभी दोस्तों लगबग हम पांच किल्यूमिटर कवर कर चुके हैं, यहां थोड़ा साम रेष्ट करेंगे, यहां पर व्यू बड़ा ही सुंदर आ रहा है, और यहीं पर हम जो है अब आपको अपने गैड़ भाई से भी मिलवाएंगे, इंटूड्यूस करवाएंगे, और गुमुक ट्रेकिंग से रिलेटेड यह कुछ इंफर्मेशन भी आपको देंगे, और साथ इसाथ अपना कांटेक्ट नंबर भी शेयर करेंगे, ताकि आप भी कभी आएं गुमुक ट्रेकिंग करने के लिए, या फिर गुमुक से आगे सतोपन्त की भी ट्रेकिंग होती है, तो अगर ट्रेकिंग आप करना चाहेंगे इनके साथ तो इनका मैं कांटेक्ट नंबर भी इस वीडियो में दूँगा, बाकि भी उप्चेक करें कितना सुंदर भी वज़ोशन, यह देखें आप, मागंगा का संपूर भी यहां से देखने को मिल रहा है, माभागी रती का, यह देखें आप, देख रहा है ना, अभी हमें यहां से लगभाग 15 km ट्रेक करना है, तब हम गोमो ग्लेसियर तक पहुश पाएंगे, अभी यहां थोड़ा रेष्ट करेंगे, और अभी आप जो है, हमारे काईट भाई से कुछ जानकारी प्राप्त करें, जी नमस्ते, मेर मेरा नाम है नमनीत, और मैं प्रकाश से बेलों करता हूँ, तो मैं हाँ ट्रेक लीटर हूँ, और ट्रेकिंग और इसका डिस्टेंस है, और किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, गोमोग ट्रेकिंग करते से हैं, पहले तो हमारा घुमगोतरी से 14 km का ट्रेक स्टार होत होता है भोजवासा में, फिर अगले दिन हमारा नेस्ट टे होता है भोजवासा से, वो मुक्त जो हमारा 4 km पर होता है, और आज हम लोग चले थे, वहां से यंगोतरी से चले थे, आज 7 बजे चले थे, अभी लगबार सड़े में हो रहा है, पांच किलो मेटर हमने कबर कर द कि अपना पेस को मेंटेन करके रखना चीए, और ऐसे नहीं कि हम यहां पर बीडियो बना रहे हैं और पिछे से कोई आ गया, मुला वो सब दियान में रखने पड़ती है, जैसे आप देख रहे हैं फो लोग ट्रेल दिखाना एक मिला, ट्रेल देख लो कैसा नेरो ट्रेल हो है हुआ, तो आपक सिर्फ मर्म वे के लिडिवाट करें ऊंते हैं। यह आफे ब्रटायें को अनसी है क्लिकित उनने जरी हैुआ, अन्हां पर ऐसे से शक्रप्लें क माड़ती चरफ कराते हैं दाल कि यहां यह नही旨 हम पर देख कि अजव तो यहां पर इसे हुआ से शमय अ पार्कि अगर आप हेल्दी है तो आईसी कोई प्राउलिम नीज़ है यंग है हेल्दी है क्या आप से लेवल से आप हाय अल्टिकूर पर आ रहे हैं अभी हम लोग जहां पर खाय रहे हैं इसका अभी अगर थे तीसों मीटर लग जाए अभाजिश्यासान नीज़े होनेवाला है 14 किल मेटर पर उसका अल्टिकूड है 3800 मीटर जो गयंडर का दिन ने पए फेल 2 00 है फेल 2 00 मीटर काफी ज्यादा है दोस्तों आप सुन भी पा रहे हैं काई भी जाए और एक दिन पहले पर दोदो है अगर आप भी बहिया के साथ जो है ट्रेकिंग करना चाहते हैं आप नहीं कहां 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 करते हैं कहां कहां करवाते हैं मांटर के बहांट नाया पर एक सरा वहां की ट्रेकिंग करवाते हैं के दार्था ओंञे के अगे इसके थैंद आन। अगर आप भाईया के साथ ट्रेक्टिंग करना चाहते हैं और यह पुरा रजिस्टेश्टेश्ट और अगरा सब कुछ करवा देंगे और ट्रेक्टिंग भी करवा देंगे तो हम चाहेंगे आप अपने कांटेक नमबर सेयर कर दें ताकि जो भी आत्री आएं वीडियो देख करने के बाद आप से संपर्ख कर सकें और आपकी माध्यम से ब्रेकिंग कर सकें जिसर मेरा कॉंटक्ट नमबर है 7060959478 एक बार और बोलते हैं 7060959478 और बता देजिए आगे खाने पीने का क्या सिस्टेम है खाने पीने चीज़े लेंकर चलना चाहिए आया पिर आगे करता है आप कैसे आ रहे हैं अब आप कंपिंग को थरू ह्रहा है ब्रेक्ट सिर्ड शर्ड़िय। यसुदल किससे अपर है क्या गटेंगे, विरुद्वर है को फिरिकम्रें करना एक कहा होगता है कि कर देंगे ऑसते सकी सख़े दोगे हैई कर देंगे, आत डがとう आपको पैग तो आप जोस्तों सुन पा रहे हैं तो आप जो अपने पीने की विवस्ता साथ में ले करके चले पुछ अपना अपना भोता अपना अडिशनल फूड अगरा ले करके चले तो यह कुछ इंफॉर्मेशन थी जो हमने शेयर किया काड़ वहिया के साथ और चलिए आगे चलते हैं आगे चलते हुए जनकारी आपको बीच-बीच में देते रहेंगे चलिए यहां से आगे चलते हैं अब दोस्तों यहां पर धोड़ा सा रेष्ट किया जाएगा और अपने साथ प्राठाव गरा लाए हैं तो खायेंगे इसके बाद यहां से आगे चलेंगे दोस्तों यहां पर जो ना यह प्लांट जो आप देख रहे हैं गैड बहिया ने मुझे बताया कि इसे भोज पत्र का पेड़ बोलते हैं दोस्तों और जो रामायड है फर्स टाइम जो लिखी गए थी रामायड तो इसी भोज पत्र के मैं आपको दिखाओं तो इसमें से बिल्कुल एक पन्ने की तरह से पेज की तरह से निकलता है यह इसी के पत्र पर लिखी गई थी इस टाइब के पत्र होती थे पेज की तरह से और इसका इस्तेमाल यहाँ पर उत्रकंड में पूजान उस्ठान के लिए भी किया जाता है दोस्तों कर दोस्तों कर दोस्तों कर दोस्तों झाल झाल अभी दोस्तों हम 9 km डिस्टेंस कवर कर चुके हैं और हम पहुंचने वाले चीडवासा चीडवासा यहां से मात्र 300 मिटर की दूरी पर है और बिलकुल सामने देखें आप बरफीली पहाड़ीयों की बड़े ही सुन्दर नजारे देखने को मिल रहे हैं हमारे गायड हम से काफी दूर चले गए हैं दोस्तों अब उनको तो पूरा एक्सपेरियेंस है इस पर वो हर दिन ट्रेक करते हैं तो वो तो आगे ही चलेंगे वो देखी वहाँ पिचा रहे हैं पाकी सुन्दर सुन्दर बरफीली पहाड़ीयों के नजारे आप देखें और यह जो सामने आप पेड देख रहे हैं यह चीड के ट्री बोले जाते हैं इसी वज़े से इस अस्थान का नाम चीडवासा पड़ा हुआ है फिर इसकी आगे चलेंगे तो भोजवासा यानि कि जब आप गंगोत्री धाम से गंगोत्री मंदर से 9 किलो मिटर ट्रेक करते दुकाने चाय पानी मैगी की दुकाने मिल जाती है इस अस्थान पर बाकी बीच में आपने देखा होगा 9 किलो मिटर हमने ट्रेक किया कहीं पर भी कोई दुकान नहीं थी खाने पीने की तो बैतर होगा कि आप अपने साथ खाने पीने का कुछ हलका फुलका ले करके चलें जोस्तों बाकी बैग का जो वेट है ना उसको भी कंट्रोल करके चले ज्यादा वेट ठीक नहीं होगा अगर आप कोशिस करें 5-7 किलो ही वेट अपने बैग में साथ में ले करके चले तब जो है आसान होगा ट्रेकिंग नहीं तो भारी भरकम बैग ले करके चलेंगे ना तो बहुत दिक्कत आने वाली है, क्योंकि 19 से 20 किलोमेटर की ट्रेकिंग है, और अभी यहां पर एक छोटी सी रीवर क्रॉसिंग है, इसे वाटरफाल की भी क्रासिंग बोल सकते हैं, क्रासिंग पर जो पुल बनाया गया है, बिल्कुल छोटे छोटे पुल बनाया गया है, लकड सारा है, आगे जाकर के, ये मा भागी रती में, मा गंगा में मिल जाती है, आगे जाकर के दोस्तों, क्या नजारें ये देखें, स्वर्ग है दोस्तों, स्वर्ग, ये देखें, उपर देखें आप बर्फिली पहाड़ियां, बर्फ की चादर ओड़े हुए पहाड़ियों क अम्रित है अम्रित जितना हो सके आप बोतल में भर भर के इस पानी को खुब पीए दोस्तों क्योंकि ये बीमारियों का इलाज है दोस्तों ये पानी अम्रित है दोस्तों इसको अगर आप पी रहे हैं ट्रेकिंग कर रहे हैं तो आपका सरीर स्वस्ता और रोगमुक्त होने व क्या नजारे वो दोस्तों बहुत ही सांदर नजारे देखें और इधर देखें आप रंग बिरंगे पौधे जिनकी पत्तिएं रंग बिरंगी जोस्तों यह देखें आप जैसे लग रहा है फूल खिले उए इमाले इस पहाड़ी पर एदेखें आप चले जी आगे पहुषते यह दोस्तों चीडवासा यह जो लोकेशन आप देख रहे हैं इसे चीडवासा बोलते हैं क्योंकि यहां पर ठेर सारे पाइन ट्रीज हैं चीड़ के पेड़ीने बोलते हैं इसी वज़े से इस अस्थान कराम चीडवासा पड़ा हुआ है जो कि गंगोत्री से 9 किलोमेटर की दूरी पर है यहां पर मुझे लगा दोस्तों दुकाने होंगी लेकिन दुकाने है नहीं दुकाने लगती थी दोस्तों लेकिन इस बार जो है टेंडर बताया जा रहा है लेट पास हुआ इस वज़े से यहां दुकाने उगरा नहीं लगी है अब दुकाने उगरा सिधे हमे भोजवासा में मिलेंगी दोस्तों भोजवासा जो कि यहां से 5 किलो मिटर की दूरी पर है चीडवासा से भोजवासा का जो ट्रेक होता है न वो थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है क्योंकि altitude बढ़ जाता है, height जो चड़ाई वो खड़ी हो जाती है यहां से टफ होने वाला है, बाकी चलिए चलते हैं आराम करते हुई दोस्तों आराम के समय आराम का जाता है कर दो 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 झाल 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 झाल